यहाँ पे हमें ये दोनों Lines पैरेलल गिवन है, ऐसे ही ये दोनों Lines पैरेलल गिवन है। गिवन है ये एंगल 90 डिग्री, ये 55 डिग्री। हमें यहाँ x, y और z की वैल्यू निकालनी है। अब अगर हम यहाँ पे Lines माने ए बी और सी डी जो कि पैरेलल है, ट्रांसवर्सल माने बी डी, तो ये दोनों एंगल, एंगल x और एंगल y, ये होंगे मेरे करस्पॉन्डिंग Angles. तो x इक्वल टू वाई आएगा बाय करस्पॉन्डिंग Angles. ऐसे ही अगर हम माने दो पैरेलल लाइन सी डी और ई एफ और ट्रांसवर्सल माने ये डी ई, तो ये y और 55 डिग्री ये होगा मेरा interior angle on the same side of traversal, और interior angle on the same side of traversal का सम होता है 180 डिग्री, तो y प्लस 55 आएगा 180 डिग्री। Y की वैल्यू निकालते हैं यहाँ से, y की वैल्यू आ जाएगी 125 डिग्री। अब x इक्वल टू वाई है तो x की वैल्यू भी आ जाएगी 125 डिग्री। अब हम आगे निकालते हैं, हम z निकालते हैं। Z निकालने के लिए मैं दो Lines मान लेता हूँ, ए बी और ये ई एफ जो कि पैरेलल है, ट्रांसवर्सल मानता हूँ ये ए ई, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये मेरे होंगे interior angle on the same side of traversal, यानी इनका सम होगा 180 डिग्री। ये वाला एंगल है मेरा 90 डिग्री, ये है z प्लस 55 डिग्री, तो ये आ जाएगा मेरा z की वैल्यू आएगी 35 डिग्री।